Hello everyone and welcome to Mission GK Study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं NCL प्रैक्टिस सेट, जिसका पार्ट नंबर 9 है। तो जो भी फ्रेंड्स अभी तक हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिछले वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहां से जा कर के पिछला वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दूं कि इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं सभी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आपको एग्जाम में आने की संभावना है, तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर डेली शाम 7 बजे NCL प्रैक्टिस सेट की क्लास चलाई जाती है। तो जो भी फ्रेंड्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे नई वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त होगी। वीडियो स्टार्ट होने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का जवाब पता हो तो आप इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। इसके लिए आपको 3 सेकंड का समय दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र दिवस और विश्व पोलियो दिवस कब मनाया गया? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? अभी हाल ही में मनाया गया है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 24 अक्टूबर को हाल ही में संयुक्त राष्ट्र दिवस और विश्व पोलियो दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी के अंदर ध्वनि सुनने वाला यंत्र क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, हाइड्रोफोन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जीव मिट्टी की उर्वरता को बनाए रखता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, केंचुआ। नेक्स्ट, क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, वेटिकन सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, टांग में। नेक्स्ट, बर्फ के घनत्व की तुलना में जल का घनत्व होता है।
इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, उच्च होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? दोस्तों उम्मीद है आप लोगों ने इसका जवाब अभी तक दे दिया होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C Homo sapiens. Next question, coffee किससे प्राप्त होती है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, कैफीन से प्राप्त होती है। नेक्स्ट, दक्षेश का मुख्यालय कहाँ है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, काठमांडू में। नेक्स्ट, सेरीकल्चर संबंधित है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, रेशम उत्पादन से। अगला प्रश्न, धोने वाले सोडे का रासायनिक नाम क्या है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, सोडियम कार्बोनेट। नेक्स्ट, तापमान मापने की एसआई इकाई क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, केल्विन। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, जिनेवा में। अगला प्रश्न, किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है? ये भी बिल्कुल इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, विटामिन के। विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है। नेक्स्ट, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, राजस्थान। नेक्स्ट, हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है?
तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, मूसी नदी के किनारे। नेक्स्ट, विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Most important question. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मैक्सिको में। जो भी फ्रेंड्स अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कर दे। नेक्स्ट क्वेश्चन, शराबी ड्राइविंग, इनमें से कौन सा राइट आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, शराबी ड्राइविंग सभी वाहनों में निषिद्ध है। नेक्स्ट, किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गई थी? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, 1907 में। नेक्स्ट, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, विटामिन बी ट्वेल्व। नेक्स्ट, किसे कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर डेली शाम सात बजे NCL प्रैक्टिस सेट की क्लास चलाई जाती है। तो जो भी फ्रेंड्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर ले। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट, नेत्रदान में किस भाग का दान किया जाता है?
इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, कार्निया। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनजाति पाई जाती है। दोस्तों, कल हमने आपसे प्रश्न पूछा था कौन सा बैंक पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया कहलाता था, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी था एसबीआई। और आप लोगों के लिए आज का प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में माइक्रो एटीएम लॉन्च किया गया है? तो इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आप लोगों ने इस वीडियो में कितने क्वेश्चन का जवाब सही दिया ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।